नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार झारखंड। इस वक्त हमारे भारत में आचार संहिता लागू है और अब इस मामले में कार्रवाई होनी भी शुरू हो गई है। आपको बता दें कि आचार संहिता जब लागू किया जाता है तो उसके बाद से जो राजनीतिक दल हैं उनके ऊपर कई पाबंदियां लग जाती है, लेकिन कई राजनेता ऐसे हैं जो इस पाबंदी को फॉलो नहीं करते हैं और ना ही करना चाहते हैं या फिर गलती से नहीं हो पाती है। तो ऐसे में जिला प्रशासन के द्वारा कार्रवाई भी होती है और अब ये कार्रवाई किसी और पर नहीं बल्कि जाप सुप्रीमो पप्पू यादव और उनके एक समर्थक पर हुई है। दरअसल ये पूरा मामला जो है वो एक जनसभा से जुड़ा हुआ है, जहां जिला प्रशासन के अनुमति के बिना पप्पू यादव एक जनसभा कर रहे थे और वो भी चुनावी पोस्टर लगाकर, और इसी से जुड़ा हुआ मामला है। और जब इस मामले की खबर जिला प्रशासन को लगी तो उसके बाद पप्पू यादव और उनके एक समर्थक पर एफआईआर दर्ज किया गया और उसके बाद जो फोटो और वीडियो सामने आए थे उसकी पुष्टि की गई। तो ये भी पाया गया कि ये जो वीडियोज और फोटोज सामने आए हैं वो बिल्कुल सही है। लेकिन आखिर क्या है ये पूरा मामला और किस शहर से जुड़ा हुआ है, ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव की परेशानियां बढ़ गई है। पूर्णिया में आचार संहिता उल्लंघन मामले में पप्पू यादव समेत उनके एक समर्थक पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। ये एफआईआर जिला प्रशासन की अनुमति के बगैर चुनावी पोस्टर लगाकर जनसभा किए जाने से जुड़े एक मामले में की गई है। मामले के तूल पकड़ते ही जिला प्रशासन हरकत में आ गई है। जांच में फोटो और आरोप दोनों सही पाए गए, जिसके बाद पप्पू यादव और उनके एक समर्थक पर कस्बा थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। जानकारी देते हुए अधिकारियों ने बताया कि उन्हें सूचना मिली कि कस्बा थाना क्षेत्र के कॉलेज मैदान के समीप पप्पू चौरसिया नाम के एक समर्थक के आवास पर एक बड़े हॉल में जिला प्रशासन के अनुमति के बिना ही चुनावी पोस्टर लगाकर पूर्व सांसद पप्पू यादव के द्वारा जनसभा किया गया है, जिसके बाद जिले के डीएम सह जिला निर्वाची पदाधिकारी कुंदन कुमार के निर्देश पर एक विशेष टीम का गठन किया गया। इस टीम में बीडीओ सह प्रखंड निर्वाची पदाधिकारी अरुण कुमार सरदार, नगर परिषद कस्बा के कार्यपालक पदाधिकारी सह सहायक निर्वाची पदाधिकारी अमित कुमार, सीओ रीता कुमारी शामिल रही। अधिकारियों की टीम की जांच में जनसभा की फोटो और वीडियो की सत्यता सही पाई गई, जिसके बाद आचार संहिता उल्लंघन मामले में पप्पू यादव समेत उनके एक अन्य समर्थक पर कस्बा थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई। तो ये जो पूरा मामला है वो कस्बा थाने से जुड़ा हुआ है, जहां पर पप्पू यादव और उनके एक समर्थक पर एफआईआर दर्ज किया गया है। दरअसल जो पप्पू यादव की परेशानी है वो तब बढ़ गई जब आचार संहिता के मामले में पप्पू यादव और उनके समर्थक पर एफआईआर दर्ज हो गया। दरअसल ये पूरा मामला ये है कि पप्पू यादव कस्बा थाना क्षेत्र में एक जनसभा का आयोजन किए थे और इस दौरान चुनावी पोस्टर भी लगाए गए थे, जबकि आचार संहिता जब लागू रहता है तो उस दौरान चुनावी पोस्टर्स नहीं लगाने होते हैं, इस पर पाबंदी होती है। बावजूद पप्पू यादव ने ये काम किया और इसकी वजह से आचार संहिता का उल्लंघन हुआ और आचार संहिता का उल्लंघन मामले में अब पप्पू यादव और उनके समर्थक पर एफआईआर दर्ज हुआ है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.